नमस्कार किसान भाइयों, मैं आप सभी का रमेश भाई और आप सभी का स्वागत करता हूं Rstechnicalkheti यूट्यूब चैनल में। किसान भाइयों, तीन शानदार धान की वैरायटियां मैं आप सभी के लिए लेकर आ गया हूं। यदि आपने इसमें से एक भी वैरायटी चुनकर अपने खेत में लगाई तो आपको और वैरायटियों के मुकाबले अधिक उत्पादन देखने मिलेगा। किसान भाइयों किसान भाइयों ये तीन वैरायटियाँ भारत की नंबर वन वैरायटियाँ हैं, भारत में सबसे अधिक लगने वाली वैरायटियाँ हैं। इसलिए इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। किसान भाइयों, पहले नंबर पर जो वैरायटी आती है वो श्रीराम बायोसीड कंपनी की बसंती वैरायटी आती है। किसान भाइयों, ये काफ़ी अच्छी, काफ़ी पॉपुलर वैरायटी है बसंती में से। किसान भाइयों किसान भाई यदि आप इस धान को लगाते हैं तो और वैरायटियों के मुकाबले बीस परसेंट आपको अधिक उत्पादन देखने मिल जाता है इस वैरायटी के अंदर। किसान भाइयों, यदि बात करें बीज दर के बारे में कि एक एकड़ के लिए कितना बीज हमें चाहिए इस वैरायटी का, तो किसान भाई छः किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका बीज बो सकते हैं, अर्थात नर्सरी तैयार कर सकते हैं। किसान भाइयों, यदि बात करें नर्सरी के बारे में कि नर्सरी डालने का सही समय इस धान का क्या होता है, तो किसान भाइयों बीस मई सबसे अच्छा समय है इस धान को बोने के लिए, नर्सरी डालने के लिए। किसान भाइयों, नर्सरी आपको किस प्रकार से डालनी है, कितनी भूमि लेनी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। किसान भाइयों, एक किलो धान यदि आप बोते हैं तो एक बिसे के अंदर आप एक किलो धान की नर्सरी बो सकते हैं। उससे क्या होगा, आपका जो दाना है वो दूर दूर हो जाएगा और मोटा किला निकल कर आएगा शुरू से। किसान भाइयों, एक किलो धान के लिए एक बिसा भूमि जरूर लें, इससे कम भूमि ना लें किसान भाइयों। तो काफ़ी अच्छा उत्पादन इस वैरायटी का देखने आपको मिल जाएगा। यदि बात करें किसान भाइयों इस वैरायटी की पकने की अवधि के बारे में, तो एक सौ पाँच से एक सौ दस दिन के अंदर ये वैरायटी पूरी तरीके से पककर तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं इसके उत्पादन के बारे में कि एक एकड़ में इसका उत्पादन कितना देखने मिला है। तो किसान भाइयों, तीस से पैंतीस कुंटल प्रति एकड़ में इसका उत्पादन देखने मिला है, जो काफ़ी अच्छा उत्पादन है किसान भाइयों। अब बात कर लेते हैं रोगों के बारे में कि इनमें किस प्रकार के रोग देखने मिलते हैं वैरायटी में। किसान भाइयों, इस वैरायटी के अंदर किसी भी प्रकार का रोग देखने नहीं मिलता है, जैसे कि हल्दी गांठ वगैरह वगैरह रोग जो होते हैं, इस प्रकार के रोग बिल्कुल भी देखने नहीं मिलते हैं, अर्थात ये रोगों से सहनशील वैरायटियाँ होती है किसान भाई। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं दूसरी वैरायटी के बारे में। तो दूसरे नंबर पर जो धान आता है वो बी एच इक्कीस धान आता है किसान भाइयों। बी एच इक्कीस धान का उत्पादन काफ़ी अच्छा देखने मिलता है और इसमें किसी भी प्रकार का रोग देखने नहीं मिलता है किसान भाइयों। बात करें किसान भाइयों इसकी नर्सरी के बीज दर के बारे में, तो इसकी नर्सरी छः किलो प्रति एकड़ के हिसाब से हम डाल सकते हैं। यदि बात करें किसान भाइयों इसके उत्पादन के बारे में कि इसका उत्पादन कितने देखने मिला है, तो किसान भाई इसका उत्पादन चौंतीस से पैंतीस कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से देखने मिला है किसान भाइयों। यदि बात करी जाए इसकी पकने की अवधि के बारे में, तो ये थोड़ा ज़्यादा समय ले लेता है, एक सौ दस से एक सौ पंद्रह दिन पकने के लिए ले लेता है किसान भाइयों, पूरी तरीके से पककर तैयार हो जाता है। यदि बात करें किसान भाई रोगों के बारे में, तो इसमें किसी भी प्रकार के रोग देखने नहीं मिलते हैं, अर्थात ये रोगों से सहनशील वैरायटियाँ होती है किसान भाइयों।
यदि बात करें किसान भाइयों इसकी नर्सरी के बारे में, किस समय इसकी नर्सरी में डालनी चाहिए अर्थात बोनी चाहिए, तो आप 25 मई से इसकी नर्सरी डाल सकते हैं। 25 मई सबसे अच्छा समय होता है इसकी नर्सरी बोने के लिए किसान भाइयों। तो किसान भाइयों बी एच इक्कीस धान को आप लगा सकते हैं, इसका भी उत्पादन काफ़ी अच्छा देखने मिल जाता है। किसान भाइयों बात कर लेते हैं तीसरे नंबर की वैरायटी के बारे में। किसान भाई तीसरे नंबर पर जो वैरायटी आती है वो तेईस छियासठ आती है। ये टाटा धान्य कंपनी की वैरायटी किसान भाइयों, ये भी काफ़ी लगने वाली वैरायटी है, काफ़ी पॉपुलर वैरायटी किसान भाइयों भारत की। बात करें नर्सरी के बारे में कि कितना बीज नर्सरी के लिए चाहिए होता है किसान भाइयों, तो इसके लिए आप नर्सरी पाँच से छः किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से नर्सरी बो सकते हैं किसान भाइयों। यदि बात करें पकने की अवधि के बारे में तो ये थोड़ा कम समय लेती है, ये सौ दिन के अंदर पूरी तरीके से पककर तैयार हो जाती है किसान भाइयों। यदि बात करें इसके उत्पादन के बारे में तो इसका उत्पादन पैंतीस से छत्तीस कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से देखने मिला है, जो एक अच्छा उत्पादन होता है किसान भाइयों। किसान भाइयों यदि बात करें रोग के बारे में तो इस वैरायटी के अंदर बहुत ना के बराबर रोग देखने मिलता है, जो कि नॉर्मल स्प्रे से ख़त्म हो जाता है किसान भाइयों। किसान भाइयों मैंने आपको तीन वैरायटियों के बारे में जानकारी दी है जो भारत की सबसे नंबर वन वैरायटियाँ हैं। इनमें से आप कोई सी एक वैरायटी चुनकर लगा सकते हैं, आपको और वैरायटियों के मुकाबले अधिक उत्पादन देखने मिलेगा किसान भाइयों। इन वैरायटियों के अंदर दो बात सबसे अच्छी मुझे लगती हैं कि इनमें कम से कम रोग देखने मिलता है और उत्पादन भी काफ़ी अच्छा देखने मिल जाता है किसान भाइयों। किसान भाई इस प्रकार से हमारे चैनल पर समय समय पर आपको वैरायटियों की जानकारी मिलती रहती है। यदि आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।